नमस्ते साथियों, आइए इस वीडियो में इस कालखंड में वैध एवं अवैध मतपत्रों के उदाहरणों पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे अवैध मतपत्रों पर। साथियों, जैसा कि आप यहाँ पर उदाहरण देख पा रहे हैं, ठीक है, ये मतपत्रों का एक उदाहरण स्वरूप है और किन स्थितियों में मतपत्रों को अवैध घोषित करते हुए खारिज कर दिया जाता है, इसी पर चर्चा करेंगे। आप देख पा रहे हैं इस स्लाइड में जो बाईं तरफ का मतपत्र है, इस मतपत्र में कोई भी मतांकन चिन्ह नहीं लगा है, अर्थात जो मतदाता है उसने कोई भी चिन्ह नहीं लगाया है। जैसा कि आपको ज्ञात है, घूमते हुए तीरों वाले सील से मतांकन चिन्ह लगाया जाता है और घड़ी की विपरीत दिशा में तीर घूमते हुए दिखाई देते हैं, ठीक है। और आप देख पा रहे हैं दाहिनी ओर का जो मतपत्र है, इस मतपत्र में छायांकित जो भाग है या जो शेडेड स्थान है वहाँ पर मतांकन चिन्ह का प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ना तो क्रमांक एक के अब प्रत्याशी और ना ही क्रमांक दो के प्रत्याशी को यह मत जो मत है वो दिया गया प्रतीत होता है, इसलिए ऐसे मतपत्र को अवैध मतपत्र की श्रेणी में रखा जाता है और इन्हें खारिज कर दिया जाता है। तो इस स्लाइड में आपने देखा कि यदि मतपत्र खाली है, कोई भी मतांकन चिन्ह का प्रयोग नहीं किया गया है, तो वह मतपत्र भी क्या होगा, अवैध होगा। और ऐसा मतपत्र जिसमें शेडेड अर्थात जो छायांकित भाग है उसके बीचों बीच में मतांकन चिन्ह का प्रयोग हुआ है, तो ऐसे मतपत्र को भी अवैध मतपत्र घोषित कर दिया जाता है और उसे खारिज कर देते हैं। इन उदाहरणों पर हम चर्चा करें साथियों, तो यहाँ पर यदि मतदाता के द्वारा मतांकन चिन्ह का प्रयोग तो किया जाता है, किंतु कोई चिन्ह बना दिया जाता है या हस्ताक्षर वगैरह कर दिए जाते हैं जिससे कि जो मतदाता की पहचान चिन्हित होती है, तो ऐसे मतपत्रों को भी खारिज कर दिया जाता है, अर्थात उन्हें अवैध मान लिया जाता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, बाईं ओर के मतपत्र में तीसरे क्रम के प्रत्याशी को मत दिया गया है, किंतु वहां पर सिग्नेचर भी कर दिए गए हैं और यहाँ पर कुछ लिखा गया है, तो ऐसे मतपत्र को अवैध मतपत्र माना जाता है। जबकि दाईं ओर के उदाहरण में आप देख पा रहे हैं क्रॉस का चिन्ह लगा दिया गया है सेकेंड नंबर के प्रत्याशी खंड में, क्योंकि मतांकन चिन्ह का प्रयोग तो किया गया है किंतु पेन से क्रॉस का चिन्ह लगा दिया गया है। इस तरह के मतपत्र को अवैध मतपत्र की श्रेणी में रखा जाता है और उन्हें खारिज कर दिया जाता है। अगले उदाहरण में आप देखेंगे तो जो मतदाता है उसके द्वारा यदि जो मतांकन चिन्ह है, जैसा कि मैंने बताया, घूमते हुए तीरों वाली सील से चिन्ह लगाना, वो मतांकन चिन्ह है, उसका प्रयोग किए बिना पेन से या पेंसिल से कोई चिन्ह लगा दिया जाता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं बाईं और दाईं ओर के जो मतपत्रों के उदाहरण है, इसमें बाईं ओर में आप देखेंगे तो पहले क्रम के जो प्रत्याशी है उसे केवल एक राइट का चिन्ह लगा दिया गया है, ठीक है, जबकि दाहिने ओर के प्रत्याशी नंबर तीन में आप देखेंगे दो राइट के चिन्ह लगे हुए हैं। तो इस प्रकार के मतपत्रों को भी अवैध मतपत्र की श्रेणी में रखा जाता है और इन्हें खारिज कर दिया जाता है। सीधी सी बात है साथियों, यदि मत देने के लिए घूमते हुए तीरों वाली सील का प्रयोग किया जाता है तो उसी का प्रयोग मतदाताओं को करना चाहिए। अगले क्रम पर हम चर्चा करें तो इस प्रकार के मतपत्र भी अवैध मतपत्र की श्रेणी में आते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, बाई ओर क्रमांक एक और क्रमांक दो, इन दोनों प्रत्याशियों के बीचों बीच में जो छायांकित भाग है उस छायांकित भाग के ऊपर ही जो मतांकन चिन्ह का प्रयोग किया गया। किंतु आप पहली पहले जो चिन्ह को देख रहे हैं कि क्रमांक एक के जो अभ्यर्थी है उसके खंड तरफ ज़्यादा है, जबकि दूसरा जो चिन्ह है वो जो मत अभ्यर्थी क्रमांक दो है उसके खंड की ओर ज़्यादा है। तो इस प्रकार आप देखेंगे जो मतपत्र है उन्हें अवैध मतपत्र घोषित किया जाता है। दाहिनी ओर भी आप देखेंगे तो दूसरे और तीसरे प्रत्याशी के लिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, तो इन दोनों के लिए आधे आधे जो मतांकन चिन्ह है दोनों में है, इसलिए ऐसे मतपत्र भी अवैध मतपत्र की श्रेणी में रखे जाते हैं और इन्हें खारिज कर दिया जाता है। अगले उदाहरणों की हम चर्चा करें तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं साथियों, यहाँ पर उदाहरण दिखाए गए हैं। यदि किसी मतदाता के द्वारा दो प्रत्याशियों के लिए यानी दो अभ्यर्थियों के लिए अलग अलग मतांकन चिन्ह का प्रयोग किया जाता है तो ऐसे मतपत्र भी अवैध मतपत्र की श्रेणी में आते हैं। जैसा कि बाईं ओर के उदाहरण में आप देख पा रहे हैं, पहले एवं तीसरे क्रम के प्रत्याशी के लिए मतांकन चिन्ह का प्रयोग किया गया है, जबकि दाहिने ओर के मतपत्र के उदाहरण में आप देख पा रहे हैं दूसरे और तीसरे क्रम के प्रत्याशी के लिए मतांकन चिन्ह का प्रयोग किया गया है। तो इस प्रकार के जो मतपत्र है उन्हें भी खारिज मतपत्र की श्रेणी में रखा जाता है, अर्थात अवैध मतपत्र की श्रेणी में रखा जाता है, उन्हें खारिज कर दिया जाता है। ठीक है, अब साथियों हम बात करते हैं वैध मतपत्रों की। तो किस प्रकार के मतपत्र वैध मतपत्र की श्रेणी में आते हैं? कभी-कभी ऐसी स्थिति मतपत्रों में आ जाती है कि विचार करने की आवश्यकता होती है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर दो मतपत्रों के उदाहरण दिए गए हैं। यदि किसी मतदाता के द्वारा एक ही अभ्यर्थी के लिए मतांकन चिन्ह का प्रयोग किया गया है, अर्थात एक ही जो प्रत्याशी उसी के खंड में मतांकन चिन्हों का प्रयोग किया गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं बाईं ओर में क्रमांक एक के प्रत्याशी के लिए दो मतांकन चिन्हों का प्रयोग किया गया। इसी तरह से दाहिनी ओर के मतपत्र में भी दूसरे नंबर के प्रत्याशी के लिए दो मतांकन चिन्हों का प्रयोग किया गया है। तो यदि एक ही अभ्यर्थी के लिए दो या उससे अधिक मतांकन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है तो वे वैध मतपत्र की श्रेणी में आते हैं। इसमें यह ध्यान रखना पड़ता है कि जो जो मतांकन चिन्ह है वो केवल एक ही अभ्यर्थी के खंड में होना चाहिए, तभी वे वैध माने जा सकते हैं।
हम अगले उदाहरण पर चर्चा करें तो साथियों, ऐसे मतपत्र भी वैध मतपत्र की श्रेणी में आता है जिसमें मतांकन जो चिन्ह है वो पूरा पूरा नहीं लगता है, अर्थात जो घूमते तीरों वाली जो सील है उसका पूरा भाग छपकर नहीं आता है, उसका केवल एक ही भाग छपकर आता है जबकि दूसरा भाग गायब रहता है। जैसे कि आप बाईं ओर के मतपत्र में देख पा रहे हैं, ठीक है, आधा जो मतांकन चिन्ह उसका वो छपा है जबकि बाकी जो शेष भाग है वो गायब है। और दाहिनी तरफ के आप मतपत्र में देखेंगे तो इसमें भी आप देख पा रहे हैं तीसरे क्रम के प्रत्याशी के लिए मतांकन चिन्ह का प्रयोग किया गया है, किंतु यह मतांकन चिन्ह पूरा पूरा प्रिंट नहीं हुआ है, पूरा पूरा छपकर नहीं आया है, ठीक है, शेष भाग गायब है। तो भी ऐसे मतपत्रों को भी वैध मतपत्र की श्रेणी में ही रखा जाता है। और बाईं ओर में आप देखेंगे तो पहले प्रत्याशी को ही मत दिया गया है ऐसा माना जाएगा, जबकि दाहिने ओर के मतपत्र में तीसरे क्रम के प्रत्याशी को मत दिया गया है ऐसा माना जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं साथियों, यदि किसी मतदाता के द्वारा इस तरह से मतांकन चिन्ह का प्रयोग किया गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं एक जो मतांकन चिन्ह है पूरा पूरा खंड के अंदर है, जबकि दूसरा मतांकन चिन्ह जो है वो छायांकित भाग है, उसके आधे से अधिक भाग यानी दूसरे क्रम के ही प्रत्याशी के लिए के खंड में है। अतः इस प्रकार का जो मतपत्र है वह वैध मतपत्र की श्रेणी में आता है, उसे खारिज नहीं किया जाता है, ठीक है। और दाहिने ओर के मतपत्र में भी आप देखेंगे कि जो मतदाता है उसने पहले क्रम के प्रत्याशी के लिए मतांकन चिन्ह का प्रयोग किया है, ठीक है। एक चिन्ह तो पूरे खंड के अंदर ही है, किंतु दूसरा जो चिन्ह है वो छायांकित भाग के अंदर है, किंतु जो कुछ भाग जो है वो क्रमांक एक के प्रत्याशी की ओर ही निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। इसलिए इस तरह के मतपत्रों को वैध मतपत्र की श्रेणी में रखा जाता है। और यदि हम बाईं ओर के मतपत्र की बात करें तो दूसरे प्रत्याशी को मत दिया गया है ऐसा माना जाएगा, और दाहिनी ओर के जो मतपत्र में हम बात करें तो क्रमांक एक के प्रत्याशी को मत दिया गया है ऐसा माना जाएगा। यहाँ पर आप देखिए साथियों, इस तरह के मतपत्र को भी वैध मतपत्र माना जाता है। आप एक नज़र में देखेंगे साथियों तो आपको लगेगा ये तो खारिज यानी अवैध मतपत्र है, किंतु नहीं, ये वैध मतपत्र है। आप ध्यानपूर्वक देखेंगे साथियों तो मतदाता के द्वारा केवल एक ही प्रत्याशी के लिए मतांकन चिन्ह का प्रयोग किया गया है, किंतु उसकी उल्टी छाप दूसरे प्रत्याशी के खंड में भी आ चुकी है। जैसा कि बाईं ओर के मतपत्र में आप देख पा रहे हैं, मतदाता ने तीसरे क्रम के प्रत्याशी को अपना मत दिया है यानी मतांकन चिन्ह का प्रयोग किया है, किंतु मतपत्र को उल्टा मोड़ देने के कारण उसकी उल्टी छाप क्रमांक एक के प्रत्याशी में आ, आ गई है। अब इसकी पहचान कैसे होगी साथियों? जैसा कि आपको ज्ञात है, जो घूमते हुए तीरों वाली सील होती है, जब उस सील को लगाया जाता है तो घड़ी की विपरीत दिशा में मतांकन चिन्ह जो लगता है, अर्थात जो तीर होते हैं वो घड़ी की विपरीत विपरीत दिशा में घूमते हुए दिखाई देते हैं। यदि उसकी उल्टी छाप बनेगी तो घड़ी की दिशा में तीर घूमते हुए दिखाई देंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मतदाता ने क्रमांक तीन के प्रत्याशी को अपना मत दिया गया है, किंतु दिया है किंतु उसकी उल्टी छाप क्रमांक एक के प्रत्याशी के खंड में आ गई है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो तीर हैं वो घड़ी की दिशा में घूमते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, इस तरह से दाहिनी ओर के मतपत्र में आप देखेंगे तो जो मतदाता है उसने क्रमांक एक के प्रत्याशी को अपना मत दिया है, किंतु मतपत्र को उल्टा मोड़ देने की वजह से जो घूमते हुए तीरों वाली सील का जो मतांकन चिन्ह है वो उल्टा छप गया, यानी उल्टी छाप उसकी आ गई है दूसरे खंड के प्रत्याशी के लिए। ठीक है, किंतु यह मत किसे दिया गया है, क्रमांक एक के प्रत्याशी को ही दिया है। तो इस तरह के मतपत्र यदि आपके समक्ष आते हैं, ठीक है, तो वे वैध मतपत्र की श्रेणी में ही आएंगे। और साथियों, इस उदाहरण में आप देखेंगे तो यदि मतदाता के द्वारा किसी प्रत्याशी के चिन्ह के ऊपर या उसके नाम के ऊपर मतांकन चिन्ह का प्रयोग करते हुए मत दिया गया है तो ऐसे मतपत्र को भी वैध मतपत्र की श्रेणी में ही रखा जाता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, बाईं ओर के मतपत्र में दूसरे क्रम के प्रत्याशी के जो चिन्ह है उसके ऊपर लगाया गया है, जबकि दाहिनी ओर में आप देखेंगे तो प्रत्याशी के नाम के ऊपर ही मतांकन चिन्ह का प्रयोग किया गया है। तो ऐसे मतपत्रों को भी वैध मतपत्र की श्रेणी में ही रखा जाता है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं साथियों, यहाँ सीधी सी बात है कि जो मतपत्र है उसका एक छोटा सा भाग निकला हुआ है, अर्थात पूरा पूरा मतपत्र यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। ये कभी-कभी जो मतदान कर्मी हैं उनकी गलती की वजह से जो जो कहना चाहिए प्रतिपण होता है उससे जब काट करके निकाला जाता है तो कभी-कभी हल्का सा भाग कट जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार का जो मतपत्र है वह भी वैध मतपत्र की श्रेणी में आएगा। जैसा कि आप बाईं ओर के मतपत्र में देख पा रहे हैं, यह जो छोर है वो निकला हुआ प्रतीत हो रहा है क्योंकि थोड़ा सा हल्का सा कट चुका है। ठीक है, इस तरह से यहाँ पर आप देखेंगे दाहिनी ओर के मतपत्र में जो ऊपर का भाग है ये कोना थोड़ा निकला हुआ दिखाई देता है, किंतु मतदाता ने जो मतांकन चिन्ह का एकदम सही प्रयोग किया है, इसलिए ऐसे मतपत्र भी वैध मतपत्र की श्रेणी में ही आते हैं। और साथियों, यहाँ पर हम इस मतपत्र पर चर्चा करें तो यदि मतदाता के द्वारा जो मत दिया जाता है और उसमें कोई ऐसा चिन्ह जैसा कि अंगूठे का चिन्ह यहाँ पर प्रदर्शित हो रहा है, जबकि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं क्रमांक एक के प्रत्याशी के नाम के ऊपर अंगूठे का चिन्ह है, जबकि मतांकन चिन्ह दूसरे प्रत्याशी के खंड में लगा हुआ है। तो साथियों, यहाँ पर जो मतदाता है उसके द्वारा दूसरे क्रम के प्रत्याशी को ही अपना मत दिया गया है। आ, हम ये कह सकते हैं कि मत देते मतपत्र को देते समय ही जो कोई यदि मतदाता है, मान लो वो अंगूठा लगाया है उसने और अंगूठे में उसकी स्याही लगी हुई है, तो उस समय जब वो मतपत्र को पकड़ता है उसी समय वो अंगूठे में लगी हुई स्याही का चिन्ह उस पर लग जाता है, ठीक है। तो ऐसी अगर स्थिति के मतपत्र यदि देखने को मिलते हैं तो ऐसे मतपत्र भी वैध मतपत्रों की श्रेणी में ही आते हैं। तो साथियों, इस वीडियो में हमने वैध एवं अवैध मतपत्रों के बारे में जाना। आशा करता हूँ जानकारी उपयोगी लगी होगी। मिलेंगे अगले कालखंड में, तब तक के लिए जय हिंद।